नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में चर्चा करने वाले हैं 17 दिसंबर 2020 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है, जिसमें SSC, CHSL, CGL, CPO SI, UPSI, Bihar SI, Delhi police और भी बहुत सारे एग्जाम, जैसा कि आज एक नोटिफिकेशन आया है इंटेलिजेंस ब्यूरो का भी, तो ये सब परीक्षाओं के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगा। इसके साथ साथ स्टेट सर्विसेज में भी यह लाभदायक सिद्ध होगा। तो दोस्तों आइए एक एक करके चर्चा करते हैं। आज के राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है six new eyes in the sky for Indian air force to be built by DRDO, यानी defence research development organisation on Air India planes. दोस्तों यह भारत स्वदेशी रक्षा इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए छह नए airborne early warning and control planes बनाने जा रहा है। इसे एयर इंडिया के विमानों पर रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा, यानी अब यहीं पर प्रश्न शुरू हो जाता है कि ये इसे कौन बना रहा है, किसकी सहायता से बन रहा है, तो यह डीआरडीओ के, देख रहे हैं यहाँ पर इसका लोगो भी हमने दिया है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। दोस्तों यह इसलिए इसको बनाया जा रहा है कि चीन और पाकिस्तान से लगती सीमाओं पर भारतीय वायुसेना की निगरानी की क्षमता को हम जैसे बढ़ा सकें। अब आप देख सकते हैं कि भारत के पूर्व की ओर चीन मुंह बाए हुए खड़ा है, तो इधर पश्चिम की ओर पाकिस्तान, यानी दोनों के बीच में। तो ऐसी परिस्थिति में भारत अपनी रक्षा पंक्ति को मजबूत करते हुए स्वदेशी कह सकते हैं कि आत्मनिर्भर भारत, मेक इन इंडिया, इन सब को प्रासंगिक बनाते हुए भारतीय वायुसेना को मजबूती प्रदान कर रहा है। तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं A E W and C block two विमान का निर्माण डीआरडीओ। अब इसमें देखिए 10,500 यानी 10,500 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट के तहत यह कर रहा है। तो डीआरडीओ एयर इंडिया फ्लीट से 6 विमानों को खरीदेगा और इन्हें रडार के साथ उड़ान भरने लायक बनाया जाएगा, ताकि सशस्त्र बल के लिए यह 360 डिग्री यानी 360 डिग्री तक निगरानी रख सके। यानी एयर इंडिया फ्लीट से यह ले रहा है and make them capable of flying with radar so that the arm force can monitor it up to 360 degree, यानी चारों ओर यह नजर रख सकेगा। दोस्तों यह काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। और इसमें भारत 6 एयरबस 330 ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की खरीद ना कर, जिसे पहले यूरोपीय कंपनी से खरीदने की योजना बनाई थी, अब भारत खुद इसे बना रहा है। तो डीआरडीओ की पहले यह योजना थी कि 6 नए विमानों को यूरोप भेजा जाएगा और वहां पर इसका असेंबलिंग या मॉडिफिकेशन कर असली उपकरण के निर्माताओं की तरफ से इसमें रडार लगाए जाएंगे। लेकिन यह प्रोजेक्ट अब आत्मनिर्भर भारत को साथ में मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए हम लोग इसको स्वयं बनाएंगे, यह स्वदेशी निर्मित होगा। प्रोजेक्ट का ब्लॉक वन निर्धारित समय सीमा से काफी देर से तैयार हुआ, लेकिन इससे मिले अनुभवों के आधार पर डीआरडीओ के centre for airborne studies lab की योजना कम समय में इसे पूरा करने की है। तो वायुसेना के पास रूस और इसराइल से खरीदे गए तीन फाल्कन अवाक सिस्टम भी हैं। इसमें इजराइल द्वारा रडार उपलब्ध कराए गए हैं, जबकि रूस के इल्यूशिन 76 ट्रांसपोर्ट विमान पर इस्तेमाल किया जा रहा है। तो डीआरडीओ द्वारा उपलब्ध कराए गए दो नेत्र एयरक्राफ्ट ने हाल के समय में संघर्षों में काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया है। इसी के मद्देनजर हम छह नए airborne early warning and control planes बनाने जा रहे हैं। तो यह काफी महत्वपूर्ण खबर है। यहां पर हमने देखी ये पॉइंट फैक्ट्स यहां पर दिए हैं, इसे भी देख लीजिएगा। और यह पॉइंट, तीनों पॉइंट यहां मज-, मतलब यह देखिएगा जरूर। और साथ-साथ इससे हमारी रक्षा पंक्ति मजबूत होगी और इसके साथ ही विरोधियों के दांत खट्टे होंगे। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, the first trial of the indigenous Covaxin. अब देखिए सीधे-सीधे यही प्रश्न आ जाएगा, कोवैक्सीन क्या है, सीधे ऐसे प्रश्न आ जाएगा, या इसे कौन सी कंपनी से निर्मित कर रही है, इस तरह से प्रश्न बनेंगे। तो यहां पर बहुत ही साधारण सा कि भारत की स्वदेशी कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल के प्रथम चरण के परिणाम सामने आ गए हैं। तो इस परिणाम ने लोगों के साथ-साथ कंपनी को भी राहत दी है। तो यानी the result of the first phase of clinical trial of India's indigenous corona vaccine Covaxin, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों, हैव बीन रिवील्ड। तो दोस्तों पहले चरण के क्लिनिकल ट्रायल में वैक्सीन ने शरीर में एंटीबॉडी बनाई है और इस दौरान कोई प्रतिकूल प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा है। और कंपनी ने कहा कि प्रथम चरण के टीकाकरण के बाद कोई भी ऐसी परेशानी नहीं हुई है, जो थी भी उसे मेडिसिन के द्वारा ठीक कर लिया गया। इंजेक्शन जहां लगाया गया उस जगह पर उठा दर्द भी अपने आप ठीक हो गया। तो इस तरह से कोवैक्सीन उन तीन वैक्सीन में शामिल है जिनके आपातकालीन इस्तेमाल के लिए सरकार के पास आवेदन किया गया है। तो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि ग्यारह अस्पतालों में 375 स्वयंसेवियों को परीक्षण में शामिल किया गया। Portal made R X I V ध्यान रखेंगे पर उपलब्ध कराए गए नतीजों के मुताबिक टी, टीके ने एंटीबॉडी तैयार करने में का काम किया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें बताया गया है कि वैक्सीन को दो से आठ डिग्री यानी टू से 8 डिग्री सेल्सियस तक के बीच तापमान में रखा जाएगा। राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम के तहत इसी तापमान पर अलग-अलग टीकों को रखा जाता है। तो दोस्तों यह भी छोटी खबर है लेकिन महत्वपूर्ण खबर है। अब बढ़ते हैं तीसरी महत्वपूर्ण खबर है, what is H S R P and why it is important to put in the vehicles. यानी यह एच एस आर पी है क्या? सीधे सीधे फुल फॉर्म आ जाएगा आपकी परीक्षा में कि इसका पूरा नाम बताएं, इसका फुल फॉर्म क्या है। तो दोस्तों इसका फुल फॉर्म क्या है? High security register registration plate. क्या बोलेंगे? हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट इसको कहा जाएगा, एच एस आर पी, यानी ministry of road transport and highways, जिसे एम ओ आर टी एच की तरफ से सभी वाहनों के लिए एच एस आर पी को लगाना अनिवार्य कर दिया है, यानी यह मैंडेटरी है। अब सब लोगों को सारे व्हीकल्स में यह प्लेट लगाई जाएगी। यानी अभी मंगलवार को ही दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने ऐसे वाहनों को चालान करने शुरू भी कर दिए हैं जिसमें H S R P plate नहीं लगी हुई है। तो इस संशोधित मोटर वाहन अधिनियम के तहत उल्लंघन करने वालों पर टेन थाउजेंड का जुर्माना लगाया गया है। हालांकि अभी यह ज्यादा है, इसलिए इसको अभी पचपन सौ रुपए यानी फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपए की फाइन लगाई जा रही है। तो दोस्तों यह काफी महत्वपूर्ण है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि ये फिर से सरकार ने एक नया कार्यक्रम शुरू कर दिया। हालांकि यह हमारे लिए लाभदायक, कोई भी नियम कानून आता है, हालांकि उसका विरोध किया जाता है, लेकिन अगर धीरे-धीरे देखा जाए तो वही लाभदायक सिद्ध हो जाता है। तो दोस्तों ये जो एच एस आर पी है ये है क्या? तो यह एक एल्युमिनियम की बनी एक प्लेट है। ये खास number plate non usable lock से आपके वाहन के ऊपर लगा दी जाएगी, जिसे निकाला नहीं जा सकता। और रजिस्ट्रेशन प्लेट के ऊपर बाएं कोने पर अशोक चक्र का क्रोमियम आधारित, ये भी ध्यान रखना कौन सा आधारित, क्रोमियम आधारित नीले रंग का हॉट स्टैंप होलोग्राम लगा होता है और ये होलोग्राम 20 इंटू ट्वेंटी मिलीमीटर का होता है। इस प्लेट के निचले बाएं कोने में एक 10 अंकों का लेजर इंग्रेव्ड पिन यानी स्थायी पहचान संख्या होता है। इस नंबर प्लेट के कोने राउंड होंगे। एच एस आर पी किसी आम नंबर प्लेट से काफी अलग और इजी एक्सेसिबल होगा। दोस्तों इसका बहुत फायदा होगा। इससे जैसे गाड़ी आपकी खो जाती है तो उसको जैसे क्या होता है, जो चोर लोग होते हैं गाड़ी चुराने के बाद तुरंत उसका नेम प्लेट हटाते हैं, उस पे जो नंबर लगा होता है, लेकिन इसको नहीं निकाला जा सकेगा। यानी why is it important for vehicles, तो क्यों यह वाहनों के लिए जरूरी है? तो after all what is so special in the high security registration plate H S R P due to which it has been made mandatory for all vehicles. तो ये क्यों सबके लिए अनिवार्य कर दिया? क्योंकि ये खास रजिस्ट्रेशन प्लेट वाहनों को ज्यादा से ज्यादा सुरक्षित बनाती है, इसमें चोरी होने के चांसेस कम होंगे। दरअसल एच एस आर पी को नॉन रिमूवेबल स्नैप ऑन लॉक से वाहन पर जाम कर दिया जाता है, जिसकी वजह से इसे बदला नहीं जा सकता। और ऐसा आमतौर पर हमने जैसा बताया कि वाहन चोरी की घटनाओं में सबसे पहले नंबर प्लेट बदल दी जाती है, जिसकी वजह से इसे ट्रैक करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट के साथ ऐसी कोई समस्या नहीं होगी। अब इसके फायदे अब आपको समझ में आ ही रहे होंगे कि हर एचएसआरपी इसलिए भी फायदेमंद है क्योंकि वाहन के इंजन नंबर, चेचिस नंबर सहित उसकी सभी जरूरी जो डिटेल्स है एक केंद्रीकृत डेटाबेस में स्टोर रहती है। अगर वाहन चोरी भी हो जाता है तो इसे ट्रैक करने में 10 अंकों वाला पिन जो बताया था ऊपर और स्टोर डेटा काम आता है। अगर एचएसआरपी लगा हुआ वाहन चोरी होता है तो इसे आसानी से ट्रैक किया जा सकता है, साथ ही इसकी हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट को रिप्लेस भी नहीं किया जा सकता। तो देखा ना कितने फायदे हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं what consumer can get from here, यानी उपभोक्ता उपभोक्ता यहां से क्या प्राप्त कर सकते हैं, यानी यह कैसे यह पोर्टल, तो इसमें एक पोर्टल है book my H S R P dot com. तो ध्यान रखेंगे पोर्टल की शुरुआत की गई है जहां से एच एस आर पी के लिए आवेदन किया जा सकता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि दिल्ली और उत्तर प्रदेश में एच एस आर पी को अनिवार्य कर दिया गया है, लेकिन अन्य राज्यों में इसे लेकर अभी कोई अनिवार्यता नहीं दिखाई गई है। ऐसे में इन राज्यों में आरटीओ के माध्यम से ग्राहक एचएसआरपी प्राप्त कर सकते हैं। तो यह काफी महत्वपूर्ण है और आप लोगों के दिनचर्या से भी संबंधित है। जिन लोगों के पास व्हीकल है वह H R H S R P plate जरूर लें। अब बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। आज की पहली खबर है new development bank to give India one billion dollar loan to improve economic condition, यानी भारत की अर्थव्यवस्था ड्यू टू कोरोना, यानी कोरोना के कारण भारत ही नहीं पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था तहस नहस हो चुकी है। ऐसे में न्यू डेवलपमेंट बैंक, यानी यह नाम आपने सुना होगा, इसे ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता है दोस्तों। ब्रिक्स बैंक यानी ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। तो ध्यान रखेंगे यह ब्रिक्स बैंक की स्थापना 15 जुलाई 2014 को हुई थी, यानी 15 जुलाई 2014। वो भी कहां हुई थी? ब्राजील के फोर्टेलेजा, जब ब्रिक्स सम्मेलन फोर्टेलेजा में हुआ था वहीं पर हुआ था। दोस्तों याद रखना इसका हेडक्वार्टर कहां है, तो वह चीन के संघाई में है और इसका जो पहला अध्यक्ष बना था वो भारत का केवी कामत साहब। अभी जुलाई 2020 में उनका कार्यकाल समाप्त हुआ, उनकी जगह ब्राजील के मार्कोस ट्रायोजा अध्यक्ष बने हैं। दोस्तों इसका बजट एक खरब डॉलर का है। तो ध्यान रखेंगे ब्रिक्स, ब्रिक्स के बारे में भी जानते हैं। ब्रिक्स ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का संगठन है और इसका हेडक्वार्टर भी मैंने बता दिया। तो यह जो है भारत की अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए न्यू डेवलपमेंट बैंक एक लोन एग्रीमेंट पर सहमत हो गए हैं। इससे यह कर्ज महात्मा गांधी, यानी आप देखिए एमजी नरेगा, दोस्तों, यह नरेगा भी याद रखिएगा, वर्ल्ड बैंक ने भी इसकी सराहना की है। यह यूपीए गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई थी, इसे याद रखना, ये एक्ट है national rural employment guarantee act 2005, जो कि 2 फरवरी, ये भी याद रखना, 2 फरवरी 2006 से आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से यह प्रारंभ की गई थी। दोस्तों, शुरुआती दौर में 200 जिलों में इसे लागू किया गया था। 150 दिन का रोजगार की व्यवस्था, इसमें रोजगार न मिलने पर भत्ता भी दिया जाता है दोस्तों। और फिर बाद में 2007 में 130 जिलों में और इसे बढ़ा दिया गया भारत के, और इस तरह से 2008 में इसे पूरे भारत में लागू कर दिया गया दोस्तों। और 2 अक्टूबर 2009 से इसको Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act या M N R E G S कहा जाने लगा, योजना कहा जाने लगा दोस्तों। तो इस योजना से देखिए कितने लाभ हुए। इस योजना से प्रवासी यानी जो मजदूर अन्य क्षेत्रों में जाते थे वह प्रवास रुक गया, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो माइग्रेट हो रहे थे अब उनको गांव में ही रोजगार सरकार मुहैया कराती है। तो इसलिए ये न्यू डेवलपमेंट बैंक ने दिया है। तो इससे क्या होगा, मनरेगा के तहत प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन और ग्रामीण रोजगार सृजन से जुड़े बुनियादी ढांचे पर खर्च किया जाएगा, इससे लोगों को रोजगार मिलेगा। लॉकडाउन के चलते घरेलू आपूर्ति प्रभावित हुई है, यही नहीं इसके चलते डिमांड भी प्रभावित हुई है, नतीजन आर्थिक गतिविधियों पर गंभीर असर पड़ा है। तो यह हमारे देश के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। हमारी अर्थव्यवस्था की स्थिति को सुधारने के लिए न्यू डेवलपमेंट बैंक एक अरब डॉलर की सहायता करेगी। दोस्तों यह महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। इसमें यहाँ पे ये भी पॉइंट हमने दिया है, ये भी पॉइंट दिया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की ओर। Defence policy bill supporting India against China passed in US parliament. दोस्तों देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत किस तरह से चाइना को पटकनी लगा रहा है लगातार, चाहे जो भी हो। जब से गलवान घाटी लद्दाख क्षेत्र में यह तनाव व्याप्त है, सोचिए कोरोना नामक महामारी में पूरा विश्व अस्त व्यस्त है और ऐसे में चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। भारत उधर साउथ चाइना सी में पड़ोसी देशों को तंग कर रखा है, ऐसे में चीन की वैश्विक स्तर पर बहुत ही ज्यादा कह सकते हैं कि उसके विश्वास में, लोगों के विश्वास में कमी आई है और वैश्विक स्तर पर बहुत सारे देश चीन से दूरी बनाने लगे हैं। ऐसे में क्या विश्व को दिख नहीं रहा है कि कोरोना नामक महामारी में इतनी विषम परिस्थिति में यह भारत को लगातार तनाव दे रहा है? तो ऐसे में अब भारत भी चुप नहीं बैठा है दोस्तों। कितने सारे ऐप और भी बहुत सारी निर्यात में को भी कई चीजों को ब्लैक लिस्टेड कर दिया है हमारे भारत ने और चीन को आर्थिक चोट पहुंचा रहा है। इसी के साथ साथ सामरिक, आर्थिक, राजनीतिक यानी वैश्विक स्तर पर डिप्लोमेसी में भी भारत चीन को पटकनी दे रहा है। तो ऐसे में यह बहुत ही अच्छी खबर आ रही है अमेरिका से कि अमेरिकी संसद ने 740 अरब डॉलर का रक्षा नीति विधेयक आधिकारिक रूप से पारित कर दिया है। इसमें अन्य चीजों के अलावा वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एलएसी, ध्यान रखना दोस्तों, भारत और पाकिस्तान, जैसे भारत और पाकिस्तान के बीच एलओसी है, लाइन ऑफ कंट्रोल, एलएसी भारत और चीन के बीच है, लाइन एक्चुअल कंट्रोल कहते हैं, वास्तविक नियंत्रण रेखा, और लाइन ऑफ कंट्रोल नियंत्रण रेखा। तो एलएसी पर भारत के खिलाफ चीनी आक्रामकता का विरोध किया गया है इस बिल में। तो इस तरह से भारत के लिए अच्छी खबर है कि अमेरिका लगातार नजर बनाए हुआ है और भारत के साथ कदम से कदम मिला करके चीन को परास्त करने की रणनीतियां बना रहा है। तो भारत और चीन के बीच इस साल मई से पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास सैन्य गतिरोध बना हुआ है। तो इसके मद्देनजर यह बिल काफी कह सकते हैं भारत के लिए सफलतापूर्वक कह सकते हैं एक सफलतापूर्ण कदम हो सकता है। दोनों देशों के बीच कई दौर की वार्ता के बाद भी गतिरोध सुलझाने की दिशा में कोई खास प्रगति नहीं हुई। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा और सीनेट ने मंगलवार को राष्ट्रीय रक्षा प्राधिकार कानून पारित कर दिया है और इसमें सीधे-सीधे एलएसी को कोट किया गया है। तो इसमें न केवल भारतीय मूल के अमेरिकी सांसद राजा कृष्णमूर्ति के प्रस्ताव की भाषा के अहम अंशों को शामिल किया है, बल्कि चीन सरकार से एलएसी के पास भारत के खिलाफ सैन्य आक्रामकता को खत्म करने का आग्रह भी किया है। किसने? अमेरिकी संसद ने। इस तरह से द्विदलीय संसदीय समिति ने विधेयक के प्रतिनिधि सभा और सीनेट के संस्करणों को इस महीने की शुरुआत में मिलाकर अंतिम विधेयक तैयार किया था। चीन की आक्रामकता के विरोध संबंधी प्रावधान को शामिल किया जाना हिंद प्रशांत क्षेत्र और अन्य क्षेत्रों में भारत जैसे सहयोगियों के लिए अमेरिका के मजबूत समर्थन को दर्शाता है। और इस तरह से देख सकते हैं कि क्वाड देश में भी आप देख सकते, बात की जाए तो उसमें अमेरिका भी है क्वाड में, यानी अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया चार देशों का समूह है। तो इंडो पैसिफिक यानी हिंद महासागर और प्रशांत महासागर में अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हुए एक तरह से देखा जाए तो चीन पर कंट्रोल स्थापित करने के लिए यह काफी महत्वपूर्ण बिल है दोस्तों। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की ओर। Chilahati Haldibari rail link started after 55 year, PM Modi Hasina inaugurated. Hasina वहां की प्रधानमंत्री हैं दोस्तों, कहां की? बांग्लादेश की, हमारा पड़ोसी राज्य, पॉलिटिकल वर्ड में राज्य बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से कह सकते हैं कि हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश, जिसकी उत्पत्ति हमने ही की थी, एक तरह से कह सकते हैं 16 दिसंबर 1971 को भारत ने विजय प्राप्त की थी। याद हो तो 3 दिसंबर को युद्ध स्टार्ट हुआ था। पहले यह पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था और भारत ने 93,000 सैनिकों का आत्मसमर्पण कराया था पाकिस्तानी सैनिकों का और बांग्लादेश का उत्थान हुआ था। बांग्लादेश दिवस भी 16 दिसंबर दोस्तों कल ही मनाया गया और हम लोग भी विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इस तरह से भारत और बांग्लादेश के बीच इस समय शिखर सम्मेलन चल रहा है, वर्चुअल सम्मेलन चल रहा है ड्यू टू कोरोना, याद रखेंगे। तो यहाँ पर चित्र में आप देख सकते हैं। तो हमारे देश के प्रधानमंत्री और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारत बांग्लादेश के बीच चिल्हाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक का संयुक्त रूप से उद्घाटन किया और यह रेल लिंक भारत और पाकिस्तान के बीच 1965 में हुई लड़ाई के वक्त बंद कर दिया गया था दोस्तों। और आज द्विपक्षीय वार्ता अभी चल रही है, उसी में यह घोषणा की गई। देखिए मानचित्र में आप देख सकते हैं, ये पूरा वेस्ट बंगाल है ना, यहां से यहां तक देख रहे हैं, और बीच में यह बांग्लादेश है। तो यहां पर आप देख रहे हैं यह दार्जिलिंग, यह पश्चिम बंगाल का ही क्षेत्र है। हल्दीबाड़ी यहां पर देख सकते हैं और चिलभाटी ये देख रहे हैं, यह बांग्लादेश में है। तो इस तरह से यह रेल लिंक को स्टार्ट किया गया है। अब बढ़ते हैं various national international personality in news में। आज एक महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है हमारे देश के, वो भी प्रसार भारती के सीईओ शशि शेखर वेमपति को तीन साल की अवधि के लिए एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन यानी एबीयू के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो the CEO of Prasar Bharati Shashi Shekhar Vempati has been elected as the vice president of Asia Pacific Broadcasting Union for the period of three year. ध्यान रखेंगे, प्रसार भारती आपको पता ही है कि भारत की सबसे बड़ी सार्वजनिक प्रसारण एजेंसी है। और दोस्तों एबीयू यानी एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का हेडक्वार्टर कुआलालंपुर में है, मलेशिया की कैपिटल है। दुनिया में सबसे बड़े प्रसारण संगठनों में से यह एक है। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों नियुक्ति में। अब बात करते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में। UNESCO prize on creative economy. दोस्तों यूनेस्को के बारे में आप लोगों कई बार चर्चा कर चुका हूं। United Nation Educational Scientific Cultural Organization, UNESCO संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1946 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहां है दोस्तों? पेरिस में है। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस, जो कि सीन नदी के किनारे बसा है, और इसकी डायरेक्टर हैं आंद्रे अजोले। तो यूनेस्को बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर रचनात्मक अर्थव्यवस्था क्षेत्र में एक अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार शुरू करने वाला है, यानी क्रिएटिव इकोनॉमी। ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो यूनेस्को बांग्लादेश बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार नवंबर 2021 से शुरू किया जाना है। और यह दोस्तों the prize will create knowledge sharing mechanism by capturing, celebrating and communicating the best practice in developing creative entrepreneurship. The prize will be 50,000 US dollar and is to be given once in every two year. दोस्तों यह पचास हजार अमेरिकी डॉलर इसकी राशि होगी इस पुरस्कार की, ध्यान रखना।
और यह हर दो साल पे इस पुरस्कार को दिया जाएगा। और यह चित्र आप देख सकते हैं, बांग्लादेश जैसे हमारे देश में महात्मा गांधी को जाना जाता है, उसी तरह बांग्लादेश में शेख मुजीबुर रहमान को जाना जाता है। तो उन यह पुरस्कार यूनेस्को शुरू कर रही है। और यूनेस्को द्वारा 2021 को ध्यान रखिएगा 2021 has been declared as International Year of Creative Economy for Sustainable Development by UNESCO. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट मतलब सतत विकास या धारणीय विकास कहते हैं, यानी ऐसा विकास जैसे कि हम ऐसा डेवलपमेंट करें कि हम अपने आने वाली जनरेशन के लिए भी प्राकृतिक संसाधनों को बचा कर रखें। दोस्तों थोड़ा सा बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के बारे में जान लीजिए। इन्हें बांग्लादेश का, देख रहे हैं ना, father nation, father of nation, जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को कहा जाता है, ऐसे बांग्लादेश का पिता इनको शेख मुजीबुर रहमान साहब को कहा जाता है। वह बांग्लादेश के पहले राष्ट्रपति थे, यानी 17 अप्रैल 1971 से 15 अगस्त 1975 तक अपनी हत्या तक बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में भी कार्य किया है। जैसे हमारे देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू अपनी मृत्यु तक, उनकी हत्या नहीं हुई थी, वो हार्ट अटैक से मरे थे। दोस्तों ध्यान रखना, 1964 में उनकी मृत्यु हुई थी। तो उसी तरह से ये भी अपने पद पर तब तक बने रहे, उनकी हत्या हो गई थी। फिर 1949 में स्थापित आवाम लीग में बंगबंधु एक प्रमुख व्यक्ति थे। आवामी लीग तात्कालिक पूर्वी पाकिस्तान, जो अब बांग्लादेश में एक राजनीतिक पार्टी थी, वह 1971 में बांग्लादेश मुक्ति आंदोलन और बांग्लादेश मुक्ति युद्ध का नेतृत्व करने वाले केंद्रीय व्यक्ति बन गए थे। अब बढ़ते हैं बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में। आज हम बात करेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और यह हर वर्ष लगभग किसी न किसी परीक्षा में आता है दोस्तों, और लगभग सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, दोस्तों ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में एक पायदान हम लोग फिसल गए हैं, यानी India slips a spot in UN human development index. तो संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत ने 189 देशों में 131वां स्थान प्राप्त किया है, जबकि इसके पहले 130वां स्थान था। और भारत को एसडीआई में 0.645 अंक मिले हैं, जिसकी वजह से उसे मध्य मानव विकास की श्रेणी में रखा गया है। इस श्रेणी में भारत के पड़ोसी देशों में सोचिए, भूटान का प्रदर्शन हमसे अच्छा है, 129th रैंक है, बांग्लादेश का 133 है, नेपाल का 142 है, पाकिस्तान का 154 है। अपने पड़ोसी देशों में भी ध्यान रखेंगे। तो इस तरह 2019 में यानी पिछले साल 130वां स्थान था। इस सूचकांक को बनाने के लिए किसी देश में औसत आयु, शिक्षा और आयु को प्रमुख रूप से आधार बनाया जाता है। दोस्तों सूचकांक में सबसे ऊपर याद रखना नॉर्वे, जिसकी राजधानी ओस्लो है। पांच देश उसके बाद Ireland, Switzerland, Hong Kong, Iceland शामिल हैं। फिर दस देशों में Germany, Sweden, Australia, Netherland, Denmark. First याद रखिए और भारत का याद रखिए मुख्यतः। और इसकी देख रहे हैं ना नॉर्वे की पॉइंट नाइन फाइव सेवन है, याद रखना। तो यह जीरो से एक के बीच में किया जाता है काउंटिंग। अब थोड़ा सा यहाँ पे जान लीजिए यूएनडीपी है क्या, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों, तो यह न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क याद रखना यूनाइटेड स्टेट, यूनाइटेड स्टेट, और ये स्टेट भी है, न्यूयॉर्क शहर भी है, जो कि किस नदी के, हडसन नदी के किनारे, which is situated on the bank of Hudson river. और दोस्तों इसके हेड हैं अचिम स्टेनर और इसकी स्थापना 1965 में अमेरिका में हुई थी। दोस्तों मानव विकास सूचकांक क्या है ये भी थोड़ा जान लीजिए। The human development index is a composite statistical index of life expectancy, education and income indices prepared by the three bases of human development. It was created by economist Mahbubul Haq, ध्यान रखेंगे पाकिस्तानी, इंडोर्स बाय इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन हमारे देश के in 1990 and publish by the United Nation Development Programme. ये भी पूछा जाता है ना कि एचडीआई किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है, तो मानव याद रखना संयुक्त विक, राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा, यूएनडीपी के द्वारा यह प्रकाशित किया जाता है। अब बढ़ते हैं खेल समाचारों में दोस्तों, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फैक्ट है, क्योंकि आगामी प्रतियोगिता आप लोगों से पूछ ली जाती है कि कौन होस्ट करेगा। तो दोस्तों कतर की राजधानी दोहा है, 2030 का एशियन खेलों की मेजबानी करेगी। इसके बाद चार साल बाद 2034 में रियाद में होगा, सऊदी अरब में, ध्यान रखेंगे। और 2018 में इंडोनेशिया के जकार्ता में हुआ था और अगला जो है 2022 में हांगझाऊ चीन में होगा और इस तरह से 2026 का जापान में एशियाई खेल होगा। तो यह पॉइंट है, फैक्ट है, सीधे याद रखिएगा। अब बात करते हैं मुक्केबाजी से संबंधित खबर है। फ्लॉयड मेवेदर एंड लैला अली, देख रहे हैं दोनों का चित्र दिख रहा है, यह मोहम्मद अली की बेटी है, बहुत बड़े बॉक्सर हुआ करते थे। तो कई विश्व खिताब जीत चुके फ्लॉयड मेवेदर, पूर्व heavyweight champion Vladimir Klitschko and Laila Ali को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी hall of fame and museum में चुना गया है। मंगलवार को 2021 की श्रेणी की घोषणा की गई, जिसमें पूर्व Olympic champion Andre Ward, Ann Wolfe, Marion Tresmeer और डी मार्गरेट गुडमैन भी इसमें शामिल हैं। तो दोस्तों विभिन्न वर्गों में मरणोपरांत चुने गए व्यक्तियों में light weight champion Davey Moore, ये भी बहुत चर्चित व्यक्तित्व रहे हैं, Jackie Tonawanda, cutman Freddie Brown, manager trainer Jackie McCoy, पत्रकार जॉर्ज किम्बाल और टीवी कार्यकारी जे लार्किन भी इसमें शामिल हैं। दोस्तों इन सभी को 13 जून को शामिल किया जाएगा, जिसमें पिछले साल की श्रेणी भी शामिल होगी, जिसे कोरोना वायरस महामारी के कारण स्थगित कर दिया गया था। तो इसमें मेन लैला अली का याद रखिएगा और फ्लॉयड मेवेदर का नाम। अब बढ़ते हैं, let us talk about some important fact. जैसा कि दोस्तों अभी हम लोग ऐतिहासिक व्यक्तित्व की सीरीज कर रहे हैं, जिसमें दादा भाई नौरोजी, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू। उसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सुभाष चंद्र बोस का। इनका नाम आते ही वही नारा, इनका स्लोगन याद आता है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। और दूसरा क्या था, दिल्ली चलो का नारा इन्होंने दिया था दोस्तों। तो यह नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी 1897 को उड़ीसा के कटक शहर में हुआ था, हिंदू कायस्थ परिवार में। और दोस्तों कटक कहाँ है? उड़ीसा में है, which is situated on the bank of Mahanadi, जो कि महानदी के किनारे बसा हुआ है। यहीं पर सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है, केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र भी है। इसी तरह से याद रखना, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? तो वह फिलीपींस की कैपिटल मनीला में है। दोस्तों इनके पिता का नाम जानकी नाथ बोस और मां का नाम प्रभावती था। दोस्तों यह बहुत ही जाने माने वकील थे जानकी नाथ बोस, सरकारी वकील थे, लेकिन बाद में वह प्राइवेट प्रैक्टिस करने लगे। जानकी बोस कटक के मशहूर वकील थे। जानकी बोस की कुल मिलाकर 14 संतानें थी, जिसमें 6 बेटियां और 8 बेटे थे। सुभाष इसमें से नौवीं संतान और पांचवें बेटे के रूप में थे। अपने सभी भाइयों में से सुभाष को सबसे अधिक लगाव दूसरे नंबर के बड़े भाई शरद चंद्र से था। सुभाष 1920 में इनके पिताजी ने कहा कि तुम्हें आईएएस एग्जाम निकालना है, और उस समय इनकी उम्र एक साल बची हुई थी। ऐसे में उनको रात भर का समय दिया गया और फिर वो इंग्लैंड चले गए और वहां पर उन्होंने परीक्षा में आई आईसीएस की परीक्षा पास की, चौथा स्थान उन्होंने प्राप्त किया दोस्तों। लेकिन यह इनको रास नहीं आया, क्योंकि उनके तो दिलो दिमाग पर स्वतंत्रता की लौ जल चुकी थी दोस्तों। स्वामी विवेकानंद और महर्षि अरविंदो घोष के आदर्शों ने उनके दिमाग पर कब्जा कर रखा था। ऐसे में आईएएस तो एकदम छोटी तुच्छ चीज थी, तो वह बनकर अंग्रेजों की गुलामी कैसे कर सकते थे। ऐसे में अपने बड़े भाई और भी अपने माता-पिता सबको लेटर लिखा और माता-पिता ने कहा कि मुझे फक्र है ऐसी संतान पर। और फिर उन्होंने देशबंधु चित्तरंजन दास को भी लेटर लिखा, उनसे बहुत प्रेरित थे दोस्तों। और 22 अप्रैल 1921 को भारत सचिव, उस समय कौन था, मॉन्टेस्क्यू चेंज फॉर रिफॉर्म 1999, ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो उसमें जो मॉन्टेस्क्यू था वह भारत सचिव था, आईसीएस से त्याग पत्र दे दिए और एक पत्र उन्होंने चित्तरंजन दास को भेज दिया। तो इस तरह से रविंद्रनाथ ठाकुर, यहां पर ठीक कर लीजिएगा, रविंद्रनाथ ठाकुर की सलाह के अनुसार भारत वापस आने पर वह सर्वप्रथम मुंबई गए, क्योंकि महात्मा गांधी उस समय मुंबई में रह रहे थे। महात्मा गांधी से मिले और महात्मा गांधी से पहली मुलाकात उनकी 20 जुलाई 1921 में हुई दोस्तों। और गांधी जी ने उन्हें कोलकाता जाकर इन्हीं देश दास बाबू यानी चितरंजन दास बाबूजी के साथ काम करने की सलाह दी। और दोस्तों उसी समय असहयोग आंदोलन चल रहा था, तो पश्चिम बंगाल से नेतृत्व देशबंधु चितरंजन दास जी कर रहे थे और उन्हीं के साथ वह हो लिए। तो दोस्तों फिर आगे सिलसिला बढ़ता रहा। जवाहरलाल नेहरू जी के साथ सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के अंतर, चूंकि एकदम युवा नेता के रूप में उभर चुके थे, और उन्होंने इंडिपेंडेंस लीग शुरू कर दी अलग से युवाओं के लिए। और 1927 में जब साइमन कमीशन भारत आया तब कांग्रेस ने उसे काले झंडे दिखाए और कोलकाता में सुभाष चंद्र बोस ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया था। दोस्तों साइमन कमीशन को जवाब देने के लिए कांग्रेस ने भारत का भावी संविधान बनाने का काम आठ सदस्यीय आयोग को सौंपा, जिसमें उसे याद रखिएगा नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है, मोतीलाल नेहरू। और 1928 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी मोतीलाल नेहरू ही थे। तो ध्यान रखेंगे कलकत्ता अधिवेशन भी था और नेहरू, मोतीलाल नेहरू इस आयोग के अध्यक्ष थे, सुभाष चंद्र बोस भी इसके सदस्य थे। और 1928 में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ, जैसा कि आपने देखा। और इस अध्यक्षता में सुभाष चंद्र बोस ने अपना वस्त्र बदल दिया और एकदम से वह कह सकते हैं खाकी ड्रेस में वो आ गए और सैन्य तरीके से उन्होंने मोतीलाल नेहरू को सलामी दिया। सुभाष चंद्र बोस अपने सार्वजनिक जीवन में दोस्तों 11 बार, जैसे कल बताया था पंडित जवाहरलाल नेहरू 9 बार जेल गए थे, यह 11 बार जेल गए। भारत के विभिन्न क्षेत्रों की जेलों में, अल्मोड़ा, मांडले, इन सब जगहों पर उनको जेल कारावास दिया गया। सबसे पहले वह 16 जुलाई 1921 में 6 महीने का कारावास हुआ। फिर दोस्तों 1933, उनकी तबीयत थोड़ी बीच में उनको टीबी रोग हो गया था और 1933 से लेकर 36 तक वह यूरोप में रहे, लेकिन वह वहां भी खाली नहीं बैठे। मुसोलिनी से कहीं मिल रहे हैं तो कहीं किसी से मिल रहे हैं, और वहीं पर याद रखें विट्ठल भाई पटेल से वह मिले। सरदार वल्लभ भाई पटेल के भाई विट्ठल भाई पटेल के साथ सुभाष ने मंत्रणा की, जिसे पटेल बोस विश्लेषण के नाम से जाना जाता है, और इसमें गांधी जी के कार्यों का काफी विरोध किया गया। तो इसमें से खूब प्रसिद्धि मिली और विट्ठल भाई के अंतिम समय में इन्होंने बहुत सेवा की और इस तरह से विट्ठल भाई मरते समय अपनी पूरी रियासत, अपना पूरी जो संपत्ति थी सुभाष चंद्र बोस के नाम कर दी। लेकिन यह नागवार गुजरा किसके लिए? सरदार पटेल जी के लिए। उन्होंने मुकदमा लड़ा और उसको जीत करके उन्होंने उसको दे दिया, वैसे सार्वजनिक उसको मतलब दान ही दे दिया, रखा नहीं अपने पास, लेकिन सुभाष चंद्र बोस से उन्हें ले लिया। फिर दोस्तों उसके बाद भारत वापस आए 1936 के बाद। 1938 में उनको महात्मा गांधी के अनुमति से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया हरिपुरा अधिवेशन में। लेकिन उनकी कार्य प्रणाली को देख करके महात्मा गांधी चिंतित होने लगे और उनकी कार्य प्रणाली से दुखी रहने लगे और अब उनसे वह अलग होने लगे। ऐसे में उन्नीस में उन्होंने कहा कि इनको कांग्रेस के, याद रखना उसी समय 1938 में ही 1938 में योजना आयोग का गठन किया गया था, उसी समय कर दिया गया था जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को बनाया गया था। उसी समय विज्ञान संस्थान, विश्वेश्वरैया, ये सब इनके साथ वैज्ञानिक सभी गुट जुड़ने लगे। ऐसे में इनका प्रभाव इतना तेजी से पूरे भारत में फैलने लगा। फिर महात्मा गांधी जी ने कहा कि नहीं, इन्हें 1939 के कांग्रेस के अधिवेशन, यानी 1938 में यह इक्यावनवां अधिवेशन था दोस्तों, और ध्यान रखना इनके रिस्पेक्ट में इक्यावन बैलगाड़ियों के साथ यह अधिवेशन में गए। फिर उसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस में फिर यह चुनाव, यह अध्यक्ष रहने के लिए जिद करने लगे। ऐसे में फिर चुनाव, तो पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के लिए चुनाव कराया जाने लगा। जैसे इस समय देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के लिए अभी कोई दावेदार नहीं आ रहा है, ऐसे में हो सकता है कि इस बार भी चुनाव हो। तो ऐसे में दोस्तों याद रखिएगा, तब पट्टाभी सीतारमैया को महात्मा गांधी ने खड़ा किया और पट्टाभी सीतारमैया को उन्होंने हराया, बहुत ही बुरी तरह से हराया। 1500 से अधिक वोट पाए, जबकि वो उन्हें 1300 वोट लगभग मिला। ऐसे में महात्मा गांधी बहुत विचलित हुए। उन्होंने कहा यह पट्टाभी सीतारमैया की हार नहीं, यह मेरी हार है। ऐसे में फिर पंडित सुभाष चंद्र बोस का भी समर्थन लोगों करने लगे कि यही अध्यक्ष रहें, लेकिन उनकी तबीयत बहुत खराब थी। ऐसे में उनको स्ट्रेचर पे ले जाया जाता था दोस्तों। फिर उसके बाद इतना ज्यादा वो तंग हो गए कि उन्होंने इससे रिजाइन दे दिया। 29 अप्रैल 1939 को सुभाष ने कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया और फिर उस कार्यकारी अध्यक्ष जो बनाया गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। जैसा कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस के बीच जो खाई बन गई थी उसको पाटने का प्रयास बहुत ज्यादा कर रहे थे, लेकिन वह सक्सेस नहीं रहे। हालांकि बाद में फिर अभी बातें आगे आएंगी, महात्मा गांधी ने फिर इनको नेताजी कहा और नेताजी ने उनको राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया। दोस्तों फिर उन्नीस सौ उनतालीस में इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कर दी और 29 मई 1942 के दिन सुभाष जर्मनी के सर्वोच्च नेता एडोल्फ हिटलर से मिले। हालांकि हिटलर की कोई दिलचस्पी नहीं थी हमारे देश के प्रति। इवन उन्होंने अपने मेरा संघर्ष जो मीन कैंप था उसमें बहुत ही गलत हमारे देश के बारे में बोला था, बाद में उन्होंने माफी भी मांगी थी। फिर 21 अक्टूबर 1943 के दिन नेताजी ने सिंगापुर में आरजी हुकूमत आजाद हिंद यानी स्वाधीन भारत की अंतरिम सरकार की स्थापना की। वे खुद इस सरकार के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, युद्ध मंत्री बने और इस सरकार को 9 देशों ने मान्यता भी दी। नेताजी आजाद हिंद फौज के प्रधान सेनापति बन गए। आजाद हिंद फौज में औरतों के लिए झांसी की रानी रेजिमेंट बनाई गई, जो कि कैप्टन लक्ष्मी सहगल का नाम सुना होगा दोस्तों। एपीजे कलाम के खिलाफ उन्होंने चुनाव लड़ा था, तो वही इसकी अध्यक्ष थी। फिर 6 जुलाई 1944 को आजाद हिंद रेडियो पर अपने भाषण के दौरान नेताजी ने गांधी जी को राष्ट्रपिता कहा, तभी गांधी जी ने उन्हें नेताजी कहकर पुकारे थे। और दोस्तों 18th ऑफ अगस्त 1945 को नेताजी हवाई जहाज से मंचूरिया की तरफ जा रहे थे। इस सफर के दौरान वे लापता हो गए। इस दिन के बाद से वे कभी किसी को दिखाई नहीं दिए। कहा जाता है कि उस समय द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, उसी में विमान क्रैश कर गया और वहीं पर उनकी मृत्यु हुई। लेकिन बहुत सारी उसमें किंवदंतियां हैं, इसीलिए मुखर्जी आयोग का गठन 2-3 आयोग बनाए गए और अभी तक यह संशय है कि उनकी मृत्यु कैसे हुई। दोस्तों, इनकी पुस्तक का नाम याद रखिएगा, द इंडियन स्ट्रगल। तो बहुत महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है, यही कारण है पश्चिम बंगाल का कोलकाता एयरपोर्ट को नेताजी सुभाष चंद्र इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इनके नाम से बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं। इत-, जितना भी इनको इतने कम समय में हम नहीं पूरा बता सकते, इस तरह से एक एक सेक्शन में इनके बारे में चर्चा करते रहेंगे। तो ये रहा आपको latest about some important fact में आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में। अब बात करते हैं दोस्तों, आप लोगों के सेक्शन की चर्चा करेंगे, जो कि लगातार आप लोग बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में ज्ञान रंजन साहू, प्रभा केडीआर, स्वैपी सोनू, शुभम भारद्वाज, अपूर्वा, मोहम्मद सोहैब आलम, शुभश्री साहू और अंशु प्रिया, वंदना सैंधव, भक्त चिराग गुप्ता, मिली कई दिन बाद आए हैं, आदित्य कुशवाहा, गोपाल कृष्णा बेहरा, नियोगिता शाक्य, सुकन्या जेना, मधु आशुतोष, विश्वजीत कुशवाहा, इन सभी लोगों ने आज बहुत ही अच्छा उत्तर दिया है। लगभग सभी लोगों ने सही उत्तर दिया है और साथ-साथ एलबी टैप ने भी इसमें कमेंट किया है, इसके लिए थैंक्स। और आप लोग इसी तरह से सब लोग उत्तर देते रहे, इससे हमारा भी उत्साह बढ़ता है। तो दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, India is going to build 6 new airborne early warning and control planes under whose supervision to promote indigenous defence industry. यानी भारत स्वदेशी रक्षा इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए किसकी देखरेख में, इसरो की, डीआरडीओ की या टाटा कंपनी या एचएएल, हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड। तो इसमें से आपको बताना है। सेकंड क्वेश्चन है, कोवैक्सीन क्या है? पोलियो वैक्सीन है, कोरोना वैक्सीन है, टिटेनस वैक्सीन है या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचएसआरपी का फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of HSRP? High security registration plant, high security registration plant, आप रीजनल प्लांट, और तीसरा है हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट या हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्री प्लेट। इन्हीं में से आपको बताना है। नेक्स्ट है, न्यू डेवलपमेंट बैंक भारत को अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए कितने अरब डॉलर का कर्ज मुहैया कराएगा? 1 अरब डॉलर, 2 अरब डॉलर, 3 या 4 अरब डॉलर। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है, भारत ने किस पड़ोसी के पड़ोसी देश के बीच, ध्यान रखेंगे पड़ोसी देश के बीच चिल्हाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक का संयुक्त रूप से उद्घाटन किया? With which neighbourhood country did India jointly inaugurate the Chilhati Haldibari रेल लिंक जो कि 1955 से बंद था, पैंसठ से, 1965 से। ध्यान रखेंगे तो पाकिस्तान, म्यांमार, बांग्लादेश, नेपाल बताएंगे। अब है छठा question, Asia Pacific broadcasting union का मुख्यालय कहां स्थित है? थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक जो कि चाओ फ्राया नदी के किनारे बसा है, कुआलालंपुर में है, फिलीपींस की कैपिटल मनीला या टोक्यो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा किस वर्ष को सतत विकास के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है? Which year has been declared by UNESCO as international year of creative economy for sustainable development? दोस्तों 2020, 21, 22 एंड 23। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत एक सौ नवासी देशों में कौन से स्थान पर है? एक सौ उनतीसवें, तीसवें, इकतीसवें या एक सौ बत्तीसवें? नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रमशः 2026, 30 और 34 में होने वाले एशियाई खेलों की मेजबानी कौन से देश करेंगे? दोस्तों इसमें से आपको एक ही ईयर पूछेगा, हालांकि हमने इसलिए दिया है कि तीनों आपको याद हो जाए। तो इसी में से आपको बताना है कि चीन, जापान, सऊदी अरब में होगा, या जापान, कतर, चीन में होगा, या जापान, कतर, सऊदी अरब में होगा, या सऊदी अरब, कतर और जापान में होगा। इस तरह से अंतिम प्रश्न है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, रास बिहारी बोस या पट्टाभी सीतारमैया? तो इन्हीं दसों प्रश्नों में से उत्तर देना है। और दोस्तों जैसा कि आईबी का फॉर्म आ चुका है और इसके लिए एकदम कमर कस लीजिए, इस बार खूब सारी 2000 पद आए हुए हैं। तो निश्चित रूप से आप लोगों को आगामी 2021 पे आईबी में सिलेक्शन के लिए बहुत ही अच्छा अवसर है। पूरी तरह से जुड़ जाइए और 2021 में सफलता लेना है। और दोस्तों आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों को भी बताना ना भूलें। Thank you दोस्तों।